अस्लाम लेकुम स्टूरेंट्स कैसे हैं आप सब अमीर है आप सब खालियत से होंगे आपका आज उर्दू का लेक्चर है क्लास टूल का सेकिंड लेक्चर You can see on the board आज जोने सिसंबर है और क्लास टूल का उर्दू बसमूल का सेकिंड लेक्चर है और आप अपनी बुक्स जो है वो उर्दू की open टर ले और साथ pencil और razor भी पकड़ लिया करें ताके जो आपका उर्दू का बुक वर्द है वो आप solve कर सकें क्योंकि वो तो short सा वर्द होता है जो आप लेक्चर के द्वरान भी अपनी बुक्स पर solve कर सकते हैं एक चीज़ जो मैंने आपको बतारी थी वो ये कि आपके hard copy की form में जो notes हैं वो हमारे account office में प्रांच से available हैं वो आप payment करके notes receive कर सकते हैं आप वो as soon as possible receive करें ताके आप अपना हर्द जो है वो complete कर सकें books पर भी और note books पर भी आपने learn भी करना है ठीक है और आज हमारा रेक्टर हम start परते हैं अपना सबत नंबर 14 नज़ है ये इसका नाम है चीडिया और शारे है कल्यूम नज़र आपने इस previous session पढ़ा था वो भी चीडियां के बारे में ही था एक वो एक सबत था इसमें आप उन्हें पढ़ा था कि चीडिया की तरह आपने मदल करती है और भी पूरती है वो भी चीडिया के बारे में था और आपने उसका बर्च वो भूपर फिनिश कर लिया और इसके लिए नोर्स की भी इतनी जरूरत नहीं उर्दू के लिए जो रिडिंग होती है उसमें से हम वैसे तो हर सब्जेक्ट का यही होता है जो हम रिडिंग करते हैं तो उसमें से ही हम पॉस्टम्स के आंसर्स निकाल लिते हैं और उन्दूमे मैं इसके कहड़ी हूं कि आप इसको पढ़ती हैं तो बहुत एजी आंसर जो हैं वो हमें मिल जाते हैं आपने कॉपी पर जो बहुत करना है वो इमला है सवाल जवाब है और अगर जुम्ले लिट करने पड़ें जहां जुम्ले लिटने की स्पेस बुक में ना हो तो वो आपने कॉपी पर लिखने हैं और दूसरा यह के कॉपी की कंडिशन आपने अपनी देखिये नहीं है कि आया कि वो सेटल है सेकिंड टर्म का लेसंस जो है जिनने भी आपके सेबस के कॉड़िंग उसका बर आ चाएगा तो फिर आप इस अपर थर्ड टर्म कर टैग लगागर अपना वर्क स्टार्ट करें अगर ऐसा नहीं है पॉपी सेटल नहीं है तो काईटी न्यूर्ट करें पर चेस करें और उसके उपर भी आपना देखिये क्लास मेंशन करने के बाद इंसाइड में आप थर्ड टर्म जरूर मेंशन करें थर्ड टर्म का टैप बनाएं क्यारा साथ बूद बनाएं और फिर आप पेस्ट करें और फिर आप अपना वर्क साथ नहीं जिसना से आप से ही टर्म निक रखते रही हैं पहले सबग का नमबर जिसना में पर राइट पर राइट दिया है और फिर उसके बाद लीचे से सब़ाप के जवाबाद यह भी आप इतना स्टार्ट करेंगे नह पहल प्रिस्वाला के जब दूने पहने लिखते हैं तो वोगिराब एक एक पेज पेज़ पे होनी चाहिए एक पेज़ पेज पे टूव पेज़ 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 नहीं होनी चाहिए सम्टाइम छोटी एक ज़से इमला है उसके सीरह 5 वर्ट होते हैं तो हम इसको टूलाइस में पूरी करके दिनाइस activity स्टाट कर देते हैं ऐसा नहीं करना आपने इमला को आपने five words ही है मेशर लेकर उसको तुदा space दे के राइट करें और अच्छी राइट करें और next paper जाके आपना next activity स्टाट करें तो अब हमें यह एसमा start करते हैं लेसमे जिर्या यह एक जो हम पढ़िए है जिसको हम पढ़ेंगे आप जब नजन पढ़ते हैं आपा अच्छा लगता आप नजन पढ़ना इक एक करके आती है उरकर उर जाती है इन्वही याधा उर जाती है कितनी अच्छी है जिरिया, मुझ को प्यारी है जिरिया, आपस में जब लगती है, चौन से तुम को पकड़ती है, कितना शोर में जुप हो जाती है, कितनी अच्छी है जिरिया, मुझ को प्यारी है जिरिया, मेरे पास अब रहती है, मुझ से कुछ सब रहती है, पिजड़ी पानी इनको बिलाता हूँ, मुझको प्यारी है चिडिया, तो आपको चिडियों की आवाज आती है चह चहाने के और वो बहुत अच्छी कानौ, बहली लगी होती है और सुबस्वाज जब चिडिया शोर मुचारी होती है तो वो शोर नहीं होती है वो अलतालती तालीफ जान करी होती है और पिर अगर आप की छथत पर या आपके की झमें इंदी जगह है और आपको ठोड़ाए ब्लाद अगो धुछाने है और आपको रोटी के टुक्रेट कर्यट आलने और पानी रख दे तो वो चिडिया आपके भी सीन भी आजाएंगी और झाप भी आजाएंगी और परिंदे इतने प्यारे होते हैं अब अब आफ जानता आपको पैता करने का वहां रखा है कोई भी जानदार, कोई भी चीज़ा लगा ने बेर फाइदा पैदा नहीं थी तो हमें परिंदों का जानदों का खास ख्यान रखना चाहिए हमें की पेर करनी चाहिए क्योंके वो दुआ रेते हैं और ये आपने फुर्दिस्की रीडिंग करनी है जब आप इनको इनका ख्यान रखेंगे तो ये आपको बिच्चान नहीं रखेंगी और अल्लाद अल्लाद ने इनको पर दिये उड़ने के लिए इसकी मदद से लिए उड़ती है और जो सबसे दुनिया का छोटा प्रिंदा है उसे प्यूमिंट पर कहा जाता है ये भी चिडिया की एक किसम है अब हम इसकी मश्च की तरफ आते हैं पहले इसके खास अलपास हैं उसको सबसे उपर सबसे पहले इकले होते हैं खास अलपास उसमें एक्टोमुच चिडिया, खिटरी, फुर, पल इन अलपास की आपने जादा सा जादा प्रैक्टिस करने हैं और इनको भॉपिंपर पुष पक्त लिखना है यूँके आपको बतल एक नमबर के एक जादा का लबस होता है इसलिए जादा से जादा से जादा प्रैक्टिस करें उसके बाद आप बुक की तरफ देखें पेस नमबर 87 है ये सवलाद के मुक्तसित जवाबाद है इस पे बुक पे स्पेस है आपके तो सवलाद के जवाबाद तो फिरा बुक पे नहीं राइट करेंगे कॉपी पे तो नहीं राइट करेंगे कॉपी पे सिर्फ आपकी इमला होगी ठीक है पॉपी पे सिर्फ इम्ला राइट करेंगे अगर कहीं जूले राइट करेंगे और अलफाज माईनी भी आप प्रैटिस के लिए राइट कर सकते हैं लेकिन भूमेंट मौझून है इस सबर के अलफाज माईनी नहीं है जी सवाला के मुक्तसित जबाट पार पहला सवाल है शाय को चुडियां क्यों अच्छी लगती है क्यों अच्छी लगती है शाय को चुडियां क्योंकि वो आती जाती रहती है चैज जबाती है इसलिए वो प्यारी लगती है क्या चिरियां फिजरे में रखती हैं? नहीं, चिरियां फिजा में उड़ती हैं, पर द्रफ्तों पे बैठती हैं, गौसला बनाती हैं चिरियां लगते हुए क्या करती हैं? क्या करती है उचिरियां लगते हुए? चौन से दूम को पकड़ती है कि दूसरी चिरिया के दूम पखड़ती है डूसरी चिरिया का गट दूम्er लिए पल में चुत हो जाने से क्या मुदा है जब ये शोर में चाती है यह एकनम चुप भी कर जाती हैै तो उप भी खांपोशी छा रखती है तो इसमें से आपको ये रफस मिल जाएंगे, ये आपने बूर्ट पर दिलाएंगे इत्की करके आती है, फुर करके उर जाती है, इस तरह से यह आप इसके जो लपस मिसिंग हो आप सॉल्ट करेंगे, अब नेक्स प्रेज ओपन करें, पेज नमबर 88, आवाजों के नाम भी होते हैं, बिल्ली के आमिया करती हैं, भड़ के वास की टिक करती है, और कोयल कुपू क प्रिंदों के नाम और उनके आवाजें जो हैं, वो आपने अपने अपनी बुक पर लिखनी है, नाम भी आपने राइट करनी है, और आवाजें भी राइट करनी है, यहां अब आपके पास के ऐसा प्रिंदा तोटा, इसमें सिर्फ आपकी बुक में सिर्फ इसकी तस्वीर प्रिंतप क्या है नेहीं है नहीं है और गोडली तोड को अर इसके आवाज क्षना को पुसा है ताहा है टीझ है उसके बाहए कर फ्रूतर है आप पहले का शूरूतर कि छिखेगे गुपमें और उसके आवाज है क्या आवाज है उत्र हम थर्ड कर्ण जो है वो कव्वा है तीसरा प्रिंदा कव्वा है और कव्वा क्या करता है काएं काएं करता है और ये तो आपकी शब्ध की जो दिवार है उस पर डेली आते हैं कव्वे तो तो अधार कव्वतर तो कव्वी तो भी देखने को मिलते है ना आप तो लेकिन कव्व तो आपको हरोज देखने को पिलता है उसके बाद मुरुगा मुरुगा लिखेंगे आप फस बॉक्स में सेकिंड में आप उसकी आवाज लिखेंगे कुडू कुण सब को पता है न कि गुड़का कैसे बोलता है को कुडू कुण उसके बाद है चडिया चुरिया क्या करती है चुम चुम ये तो मारे सबस में भी याई की चुरिया चुम चुम परती है ठीक है ये आपने अपनी बूप पर लिख लेगा है तो नेक्स है रूफ मिलागर अलबास बनाएं और खाली जगा पूर करें अब यहां बर def ZK है और फिर्प लेंडे लिभा थम्झा में जाने और आपने वुदक ने है और साथ P. तर और चुम पर खाली जगा दी ने तो खे चेAR डेंजे चुती है तो यह ग्यातए है अगर मैं इसमुला दे है क्या तक हैं खिंचिल्डी आप ऐसे लफ़ और रुभूप को जोड़ कर लफ़ बना कर उस फ़ली जगा में पूर करेंगे नेक्स है मुर्गी अपनी गैश से दाना चुपती है किस से चे वो नूंगुन्ना और चे यह लफ़ आपकी बूप में दिये गए है उनको जब को मिला लें तो क्या बन जाता है चोँच मुर्गी अपनी चोँच से दाना चुपती है नेक्स बन है डैश हमारे मुर्गी खूपसूरती में इजाफा करते हैं कौँ पेरे नुन्दूना दाल बढ़े दे कौँ परिंदे परिंदे आपकी बूप में डैश हमारे मुर्गी खूपसूरती में इजाफा करते हैं और हरूप में दिया गया है पेरे नुनुना दार बढ़के दे जब हम उस हरूप को मिलाएंगे तो क्या बन जाएगा प्रिंदे प्रिंदे हायों कोल की खुर्टी में इजाफ़ा करते हैं नेक्स है मैं अपने पार को जानों का डैश रखता हूँ खेर छोटी के अर्मी फ्लाम फ्रूप दिये गए है और जब हम उस हरूप को मिलाएं तो क्या बनता है ख्यार मैं अपने प्रिंदों का ख्यार रखता हूँ रास पर है हमें लाला की गैश का शुकर अदा करना चाहिए और हरूप में दिया गया रहा है नून, आई, दी, ते, वो, हुंभुना तो अगर हम अपनी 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 पर पैंसिल से हमारी नेक्स एक्टिविटी है पैस 29 ये वक्फे के मुतरिक है य। ये देखिए वक्फा जब हमने क्या करना होता है, जुमले के दर्मियान रुपने के लिए वक्फा लगाया जाता है जुम्ले के दम्यान रुपने के लिए वक्षा लगाया जाता है जब इसी जुम्ले में तीन से ज्यादा नाम हो तो उनके दम्यान वक्षा ये निशान है वक्षे का ये निशान लगाया जाता है तीके दम्यान वक्षा लगता है और आफ़र दो नामों, आफ़ी दो नामों के दर्मियान और लगजा है अभी मैं आपको बताती हूँ, ये मिसाल भी है सेहिन में चिडिया, मुरी, चूजे और बिल्ली ये देखिए, सेहिन में चिडिया, अब कि इतने हैं इसमें चार ज़ंबर है चिडिया भी है, मुर्गी भी है, चूजे भी है और बिल्ली भी है तो अब हमने एक को छोड़ देने हैं बाकि जो तीन है ना अब चिडिया के साथ लक्षा आ गया, ये मिशान आ गया, नजर आ रहे हैं आ तो फिर मुर्गी आ गया, फिर मिशान आ गया वकतेगा फिर चूजे के बाद जो एक बचे का ना उसके साथ में और लगा गए ठीक है? सेहन में चुडिया मोगी चूजे और दिल्डी मौजूद थे इस तरह से हम वक्फा जो का साइन है जो निशान है इस तरह से इस्तमाल करते हैं अच्छा अब दिये के तुम्हों को पढ़ें और सी जगा पर वक्फे का निशान पढ़ें पहला मैं तोहीर निमास, लोजा, जकार और हज, इरकान इसलाम हैं अब तोहीर के बाद क्या लाएगा? वक्फा फिर निमास, यहां पर आप उपपा लगाएगे फिर निमास के बाद आप उपपा लगाएगे, फिर रोजा के बाद आप उपपा लगाएगे और फिर और आप इन तीम के दर्म्यान में वक्फा लगेगा इस तरह से आपने यह एक्सरसाइस कंपीन करनी है वक्फा लगाएगे और यह भूप पर ही करना है, नेक्स पे उपंदने 90, इसमें है 6, एक्टिविटी नमर 6, वाहित जुन्लों को जमा जुन्लों में तर्दीर करें अब यह क्या है, मुरूही दान जुग रगी है, तो हम इसको किस सरह से करेंगे, मुर्णी को हम जमा बनाएगे, मुरूहीं, दाना को जमा बनाएगा कि वरूहीं, फिक्रा देखे कि किस हिसाब्स हमने कहां पर किस लप्ज DOJM78 BANADA तो मुर्मिया दाना चुक रही है अब यहां पर लड़की खाना खा रही है लड़की को बना दिया लड़किया और खाना तो खाना तो कोई लगस रहेगा उसके बाद है को है कर दिया फिर लड़का स्कूल जाता है लड़के स्कूल जाते हैं बक्री घास खाते है बक्रे घास खाते हैं और बक्रीयां घास खाती हैं वक्री का क्या चरू होत नीं फिरें मेरी किताब बहुत दिरजस्त हैं मेरी किताब्म हैं यह आपने इस खाली जगा पर फिरी कर रहे हैं नेक्स है लिखाई की महारत पढ़ें और याद करें वोड़ा करें याद करें यह उन्मो में चिंती है यह आपने इसको पढ़ना है पढ़े यह है 12 12 वार रेहे 12 13 14 14 25 25 25 जे पर दाल्मांक, रहे भंदरा, सेम् वसूलानीला, सोला, सीं सब्रेह सत्रा, बैसिता एंच्था अखार, अरच विलाघ एंदरा्ल ए dear how to को अखtsåानी पहार, अफैं बेडrendre में powiedz杯 city OURже our早hh at प्रवादा, 15, 16, 17, 18, 19 और 20 यह आपने मींति आपनी बुट पर दे गई है आपने इसको याद भी करना है और इसको पढ़ना भी है और जो यह आफ़ी वाली है एक्टिविटी यह नहीं कर दें बस आमारा आज का यह जो सबक है यह फत्म होगे है आपने इसी मश्च कर लेनी इसको पर देग करें है और सवालाइक के जवाबात भी बुट पलिखने है और किताब पर सिर आपने इमनाली करनी है और कोई काम कापी का नहीं है सारा काम किताब का है तो 잡िया नेक्स टीक तफ के लिए वर्ग है। कि नेक्स पीक में आपसे मिलूदी तो मैं आपसे ज़ूर पुछूरी कि कब आपने काम आपके बिश्क कर लिया, थी जिनिफर का काम आपके लिए सबस्षा की बलंग्हानी में प्लस वच किताब कोपी पर खल करें और याँ जए मैंने आपको बता दिया किताब पर इमिला करनी है वाकी सारा काम किताब आपके है आपने बहुत ज़्यार रखें और बड़ों का किहना माने बस आज का मेरा मैसे आपको यह गर्मी आप रहते हैं तो घरमी आपको सब लोग होते हैं अगर आपका जॉइंट फैमिली है या आपकेले भी जाते हैं तो फादर मदर है या चाच्चुन है या दादा दादों सब का किहना माने अच्छे बच्चे बने ठीक है ओके अला हाफिस